अगया था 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 कि हमें इन दा मनी एड़ दा मनी और आउट अप दा मनी स्ट्राइक प्राइज पे एक एक अप्रीड वीडियो मिले जिसमें सारी इंफोर्मेशन हो कि कौन सा स्ट्राइक स्ट्राइक प्राइज इन दा मुंहुति अब दा मनी दा मनी या फिर और आघघ़ा करेंगा वीडियो हमें आपको सारी की सारी इंफोर्मिशन शेर करतेंगे ताकि आज के बाद जब भी अप Hetर न्गे करेंगे तो आपको Birthday पता हो कि कौन सा strike price in the money है, at the money है या फिर out of the money है तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो traders अभी हम आ चुके हैं computer screen पे तीन चीजे हम discuss करेंगे सबसे पहली चीज हमारे लिए रहने वाली है ITM जिसको हम बोल सकते हैं in the money, दूसरी चीज हमारे पास रहने वाली है ATM जो होता है add the money और last चीज हमारे पास है OTM जिसको हम बोलते हैं out of the money, that means कि यह तीनों ही चीजें आपके लिए कैसे relate कर सकती हैं हम एक एक करके discuss करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं ITM की, ITM में क्या होत है, जिस तरह से आप nifty या bank nifty या किसी stock का price देखते हैं, उसमें मान लेते हैं कि 500 पे अभी कोई stock का value चल रहा है, अभी क्या होगा, जो अगर आप option में इसका strike price select करेंगे 500 का ही call या put, अगर हम call वाली site को assume करते हैं कि उपर market जा रहा है, तो क्या होगा, यहां पे देखे 500 क अगर मैं CE को add कर लूँ, तो इसका मतलब 500 पे ही market है, 500 का ही हम buy करने के लिए सोच रहे हैं, तो वो हो जाएगा add the money, that means कि यह जो strike price अभी हम choose कर रहे हैं, यह exactly add the money है, जहां पे अभी market चल रहा है, दूसरी चीज क्या होगा, अगर आपको कोई suggest कर रहा है कि आप in the money को लिज चाते हैं, जो उसमें already price आ चुका है, that means कि 500 से कम बाला कैसे, अब 450, 460, 417, 80, 90, इसी तरह से जो भी 500 से पहले का रहेगा, वो सारे का सारा जो भी strike price हमारे रहने वाला है, intrinsic value का, वो रहने बाला है, इंदा money, तीसरी चीज हमारे पास क्या रहने बाली है, otm, अभी हम बात कर हैं, call वाली side का इसी को आप बिल्कुल mind में लेके चले, कि हम उपर वाली side जाने की बात कर रहे है, 500 पर यहां पर market है, और यह 600 के लिए prepare हो रहा है, तो उस case में क्या होगा, otm के आने बाला है, जो 500 से उपर की values हैं, अगर 510 रहेगा, 520 रहेगा, 530 रहेगा, इस तरह का ज simply क्या बोलेंगे, otm, बोलेंगे call वाली side, दूसरी चीज है, put वाली side कैसे चलेगा, put वाली side क्या होगा, simply इसका reverse हो जाएगा, अभी हम क्या बोल रहे हैं, 500 की value हम मान लेते हैं, पी वाली side, तो पी वाली side मतलब कि market अभी उपर जाने के बजाए हम क्या सोच रहे हैं, market नी नीचे आने के लिए prepare हो रही है, minus में जाने के लिए prepare हो रही है, तो इसका मतलब market पहले 510 पे जा चुका है, 520 पे जा चुका है, 530 पे already market जा चुका है, तो इसका मतलब ये है, ये जो सारे के सारे strike price रहने वाले हैं, अब ये बनने वाले हैं, in the money, जैसे यहां पे call वाली side नीचे से हमारे पास, in the money था, अब put वाली side, उपर वाली side है, in the money आ रहा है, add the money, अगर हम 500 का example लेके चल रहे हैं, तो 500 दोनों ही case में हमारे लिए क्या रहने वाला है, add the money रहने वाला है, दूसरी चीज, इसमें OTM क्या होने वाला है, जहां पे ये अभी reach नहीं करा है, that means क 500 से पहले, अब जो 450, 60, 70 जो हम पहले example ले चुके हैं, ये सारे के सारे हमारे लिए क्या रहने वाले हैं, OTM, that means कि out of the money हमारे लिए बन जाएंगे, कि हमारी expectation है कि market 490 पे जा सकता है, 480 पे जा सकता है, 470 पे जा सकता है, 460 पे जा सकता है, तो इसी तरह से ये सारे के सारे level ह हमारे लिए considered हो जाएंगे, OTM, अभी मैं आपको live example से दिखाता हूँ, zerodha के accounts पे लेके, आप लोग चाहें, तो zerodha के account आप trading के लिए open कर सकते हैं, आपको zerodha का link मेरे description box में मिल जाएगा, अभी देखिए मैं आपके लिए अगर मैंने bank nifty का chart खूल रखा है, market अभी चल र है, 38,200 के level को, because अभी देखिए 200 यहां से only and only 30 points के दूर है, अभी आपके लिए अगर हम call वाली side के लिए जा रहे हैं, तो क्या होने वाला है, आपके लिए OTM जो रहने वाला है, वो रहने वाला है, 38,300, 38,400, 38,500 and so on, similarly, आपके लिए at the money, 38,200 आगया, in the money क्या होगा, 38,100, 38,000, 37,900, तो यह सारे के सारे क्या लेहने वाले आपके पास, ITM, यह ITM बन जाएगा, यह ATM बन जाएगा, और यह OTM बन जाएगा, यह call वाली side, अब हम same example डिसकस करते हैं, PE के साथ, that means, put वाली side के market अगर नीचे जाएगा, तो कौन सा ATM है, तो कौन सा OTM है, अभी क्या होगा, हम मानके चलते हैं कि market 38,200 से नीचे जाने वाला है, तो क्या होगा, 38,200 अगया बनने वाला है, ATM बनने वाला है, इसके बाद OTM कौन सा होने वाला है, 38,100, 38,000 exactly, 37,900, 37,800 and so on, और दूसरी side, अगर हम इंदा मनी देखें, तो 38,300, 38,400, 38,500 and so on, तो बहुत ही simple है कि आपके लिए इसमें इंदा मनी ये हो जाएगा and out of the मनी ये हो जाएगा, अब आप दोनों ही चार्ट को अगर relate करेंगे, तो यहाँ पे आप लोगों के लिए सबसे बड़ा difference क्या दिखेगा, जो call में इंदा मनी था, वो put में out of the म नहीं था, वो call में in the money हो रहा है, यह बहुत ही simple relation है call and put में, साथ ही साथ ATM and OTM में, और maximum जो trades आप देखेंगे, वो ATM, OTM, ITM से relate करके ही execute किये जाते हैं, और सबसे बड़ा इसमें जो role रहता है, वो in the money and out of the money कही रहता है, यह आप आने वाले दिनों में देख लेंगे, तो traders आज की वीडियो में आपने देखा कि in the money, out of the money, और add the money को कितने easily आप लोग समझ सकते हैं, और कितने easily आप इसको trade में use कर सकते हैं, आने बाले दिनों में हम और भी असी learning वीडियो बनाएंगे, future versus option, दोनों बहुत important चीज़े हैं, और दोनों में बहुत जादा confusion लोगों का रहता है कि कैसे हम trade करें future में, उसके क्या benefits हैं, साथ ही साथ option में जब trade करें, तो कौन सी चीज़ों का हमें ज्यादा ध्यान रखना अचीए, तो आप जुड़े रहे हैं हमारे चैनल पे, साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, आपको learning मिल रहा है, आप हमारी वीडियो को like कर सकते हैं, comment कर सकते हैं, share कर सकते हैं नए trader के साथ, ताकि उनके भी confusion clear हो जाए, इसके साथ आप हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले, और आप चाहें तो हमसे telegram चैनल पर भी जुड़ सकते हैं, जहांपे daily की market की analysis आपको free of cost में मिलती है, even nifty, bank nifty और stocks के levels आप लोगों को share कर दिये जाते हैं, तो trader चलिए आपके लिए बहुत सारा good luck, मिलते हैं next video में, take care and thank you.